नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब। दोस्तों आज का टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक होने वाला है आप लोगों के लिए, इसलिए वीडियो पूरी देखनी है, बिल्कुल स्किप मत करना, नहीं तो आप बहुत कुछ मिस कर दोगे। आज मैं आपसे बात करूंगा कि आप एक किलो एक दिन में कैसे गेन कर सकते हो। और ये कोई बीएस वीडियो नहीं होने वाली और ये कोई बीएस वीडियो नहीं होने वाली। जो भी टिप्स एंड ट्रिक्स मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा ये एप्लीकेबल है और आपका एक दिन में एक किलो डेफिनेटली ग्रो होगा अगर आप इन टिप्स के अकॉर्डिंग पूरा का पूरा दिन गुजारोगे। मगर अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। Let's move on the video. Tip number one, thirty to forty percent calorie surplus. देखो, अगर वेट गेन करना है तो आपको कैलोरी सरप्लस में रहना पड़ेगा, यानी कि आपको अपने वेट के अकॉर्डिंग ज़्यादा से ज़्यादा कैलोरीज खानी है। मगर कैलोरीज कितनी खानी है? अगर आपका कैलोरी सरप्लस निकल के आ रहा है टू थाउजेंड, तो आपको तीस से चालीस परसेंट इसका ज़्यादा सरप्लस करना है। माना कि मान लो कि टू थाउजेंड कैलोरीज का अराउंड सरप्लस होगा आपका सिक्स हंड्रेड कैलोरीज, तो कम से कम आपको ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड से लेकर twenty eight hundred calories minimum consume करनी है, तभी आपका एक किलो वजन बढ़ सकता है। टिप नंबर टू, हैवी और इंटेंस ट्रेनिंग। देखा गया है कि जो लोग हैवी और इंटेंसली ट्रेन करते हैं जिम के अंदर जाकर, उनके आरबीसी काउंट बढ़ जाते हैं, जो कि रिस्पॉन्सिबल होते हैं आपके हंगर के लिए। जितनी ज़्यादा आरबीसी होगी उतना ज़्यादा आपको भूख लगेगी, जिससे कि आप और ज़्यादा कैलोरीज कंज्यूम करोगे, जिससे आपका वजन बढ़ेगा। इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा हैवी और इंटेंस ट्रेनिंग करनी है, मगर शॉर्ट रैप में। आप जाते हो बेंच प्रेस लगाते हो तो सौ किलो की बेंच प्रेस लगाओ, मगर तीन से चार रैप के लिए, इसके आगे मत बढ़ो। जितनी हैवी और इंटेंस ट्रेनिंग करोगे उससे आरबीसी बढ़ेगा, साथ के साथ आपको भूख लगेगी। Tip number three, include LISS cardio. LISS cardio से यहाँ मेरा मतलब है low intensity steady state cardio. आपको बिल्कुल धीरे धीरे वॉक कर सकते हो या फिर कुछ भी ऐसी एक्टिविटी कर सकते हो जहाँ पे वो इंटेंस ना हो, क्योंकि इंटेंस हम ऑलरेडी कर चुके हैं। अब यहाँ पे आप इंटेंस नहीं करोगे तो इससे क्या होगा, इससे आपका अनवांटेड फैट नहीं आएगा सबसे पहले तो, जो कि आप इतनी ज़्यादा कैलोरीज कंज्यूम कर रहे हो। साथ के साथ आपकी जो भूख है वो और बढ़ जाएगी, क्योंकि आपका डाइजेशन स्ट्रॉन्ग होगा। तो इसलिए हमेशा इंक्लूड करो ट्वेंटी मिनट्स लिस कार्डियो। आप कुछ भी कर सकते हो, आप वॉकिंग कर सकते हो या कोई भी अदर एक्टिविटी कर सकते हो जिसमें वो इंटेंस ना हो। Tip number four, eat fifty to sixty percent carbs. ये इंपॉर्टेंट टिप है, इसको आप सु-, आप सुनना अच्छी तरह। देखो, आपके मैक्रोज में क्या होता है, प्रोटीन होता है, कार्ब्स होता है, फैट्स होता है। ये तीन चीज़ों से बनते हैं हमारे मैक्रोज। तो आपको क्या करना है, जो भी आप मील कंज्यूम करोगे उसमें आपको कोशिश करनी है कि ज़्यादा से ज़्यादा कार्ब्स हो अगर आपको एक किलो वजन बढ़ाना है, क्योंकि कार्ब्स आपके शरीर में वाटर को भी होल्ड कराते हैं, जिससे कि आपका वेट, वाटर वेट साथ के साथ बढ़ सकता है और साथ के साथ आपके मसल्स में भी जा-, जाएगा, जिससे आपको फुलनेस जैसा लगेगा। तो इसलिए जो भी आप मील प्रिपेयर करोगे उसमें पचास से साठ परसेंट कार्ब्स होने चाहिए। उसके बाद जो प्रोटीन और फैट्स बच जाएंगे वो अदर रेशो के हिसाब से आप निकाल के इंक्लूड कर सकते हो, बट फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट यहाँ पे कार्ब्स होने चाहिए। टिप नंबर फाइव और most important tip, liquid calories. अब अगर आप लोगों को एक किलो वजन एक ही दिन में बढ़ाना है तो वो सॉलिड फूड से नहीं हो सकता, इतना आप कंज्यूम ही नहीं कर पाओगे, आप कुछ भी कर लो। तो आपको क्या करना है, जो भी फूड आप कंज्यूम करोगे आपको उसको लिक्विड बनाना है, मतलब शेक बना लेना है और शेक बना के उसको कंज्यूम कर जाना है। मान लो कि आप एग्स खाना जा रहे हो तो एग्स क्या करो, शेकर में डालो बॉयल करके, उसके अंदर थोड़ा हनी, हनी डालो, चॉकलेट डालो, उसको अच्छा सा एक शेक बना के उसको पी जाओ।
इससे क्या होगा, आप ज़्यादा से ज़्यादा कैलोरीज बहुत कम टाइम में और लिक्विड के अंदर पी जाओगे। अगर आप खाने बैठोगे सॉलिड फूड को, आपसे खाया भी नहीं जाएगा, आपका पेट भर जाएगा, साथ के साथ आप अपना गोल मिस कर जाओगे। तो दोस्तों ये पांच टिप्स जो है जो मैं आपके साथ शेयर करी हैं, इनको इंक्लूड करके देखना, आपका वेट डेफिनेटली ग्रो होगा और एक किलो क्या दो किलो भी हो सकता है अगर आप इन टिप्स को ढंग से फॉलो कर लोगे।